हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा नौवीं की हिंदी पाठ पाँच जूलिया। इसका हम देखने वाले हैं क्वेश्चन आंसर। सो चलिए देखते हैं, जितना आपकी बुक में दिया गया है सारा क्वेश्चन आंसर हम देखने वाले हैं, ठीक है। सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और इसे मैंने पहले एक्सप्लेन कर दिया है। सो अगर आपने एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो नहीं देखा होगा तो आप ज़रूर देख लेना, तो आपको क्वेश्चन आंसर ईजिली समझ में आएगा। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, जूलिया के मन के भाव दर्शाने वाले स्वर। तो जूलिया के मन के भाव जो दर्शाने वाले स्वर हैं उसके किस तरीके से हैं, तो यहाँ पे आपको लिखना है। ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए जिसके उत्तर निम्नलिखित शब्द हों, वान्या, रूबल। तो आपको क्वेश्चन बनाना है इस पर, वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे देखिए, पाठ में प्रयुक्त अंकों का उपयोग करके मुहावरे लिखिए, तो वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ। इसमें कई बार अज्ञान के कारण गरीबों को ठगा जाता है, या देखकर मेरे मन में विचार आया, क्या विचार आता है उसको देख के वो हम देखेंगे। और परिचारिका पाठ्यक्रम नर्सिंग, अच्छा ये तो नहीं लिखना है हमको। और ये देखिए भाषा बिंदु में जो ये पार्ट है आपका कारक, विराम चिन्ह, ये विराम चिन्ह वाला है, कारक नहीं है ये। तो जित जो भी यहाँ पे विराम चिन्ह आया है उनका नाम बताना है, ठीक है। तो क्या बोला गया, नीचे दिए गए चिन्हों के सामने उनके नाम लिखिए तथा वाक्यों में उचित विराम चिन्ह लगाइए। तो सब हम देखने वाले हैं एक एक करके। चलिए स्टार्ट करते हैं। जूलिया की जगह आप होते तो विषय क्या करते, इस विषय पर अपने विचार स्पष्ट कीजिए। तो प्रस्तुत पाठ में लेखक ने जूलिया की पात्रता को जिस प्रकार दर्शाया है उससे यह ज्ञात होता है कि वह एक सीधी साधी और डरपोक महिला है जो अन्याय को भी सहन कर लेती है। अगर उसकी जगह मैं होता या मैं होती तो यह अन्याय कभी भी सहन नहीं करता या करती। अब अपने हिसाब से लिखना, ठीक है, जो लड़का है तो उस हिसाब से, लड़की है तो उस हिसाब से, क्योंकि अन्याय को सहन करना भी एक प्रकार का अपराध है। अगर मैंने परिश्रम किया है तो उसका उचित पारि-, पारिश्रमिक मुझे मिलना ही चाहिए। कार्य को शुरू करने से पहले ही मैं अपने कार्य और वेतन संबंधी सारी चर्चा कर लेता। कार्य की समाप्ति पर अगर मालिक पक्ष वेतन देने में आनाकानी करता या झूठे कारण दिखाकर वेतन कम करने का प्रयास करता तो उसके खिलाफ आवाज़ उठाता। इसके बाद भी मालिक मेरा पूरा पारिश्रमिक नहीं देता तो मैं प्रशासन की मदद लेने में भी हिचकता नहीं और अपना पूरा मेहनताना लेकर ही रहता। मैं कायर और डरपोक बनकर अत्याचार नहीं सहता। संजाल पूर्ण कीजिए। अब इसका हमें देखना है, गद्यांश में आया संसार, ठीक है। संसार कैसा है, हमने पढ़ा था कि जो गृह स्वामी होता है वो क्या बताता है संसार को कि यह हृदयहीन, यह क्रूर, निर्मम, कठोर और हृदयहीन संसार है, ठीक है, ये हमने पढ़ा था।
तो वही आपको लिखना है। कारण लिखिए। गृह स्वामी द्वारा जूलिया से माफ़ी मांगना। क्यों माफ़ी माँगता है? क्योंकि गृह स्वामी ने जूलिया के साथ एक छोटा सा क्रूर मजाक किया। गृह स्वामी से जूलिया को संसार के साथ लड़ने के लिए कहना। इस संसार में दब्बू और रीढ़ रहित लोगों के लिए कोई स्थान नहीं है। परिच्छेद में प्रयुक्त कोई एक मुहावरा ढूंढ कर उसका सार्थक वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो देखिए, ठग लेना, तो क्या है, ये मुहावरा है, तो इसका मतलब होता है धोखा देना। गृह स्वामी ने जूलिया के पूरे पैसे न देकर उसे ठग लिया। तो ये वाक्य बनाना है, ऐसा कुछ लेसन में नहीं हुआ था, आप कोई और भी वाक्य बना सकते हो, ठीक है। पर शब्द के दो अर्थ लिखिए। तो पर का मतलब होता है पंख भी होता है, बोलते हैं ना पर निकल आए हैं, पर कतर गए हैं, वो हम देखते हैं। और पर मतलब हम बोलते हैं ना पर मुझे नहीं पता, ऐसे बोलते हैं, पर वो नहीं आया, तो मतलब क्या होता है पर मतलब किंतु, पर मतलब लेकिन। संसार में दब्बू और रीढ़ रहित लोगों के लिए कोई स्थान नहीं है। इस पर लगभग आठ से दस वाक्यों में अपने विचार लिखिए। इस संसार में दब्बू और रीढ़ रहित लोगों के लिए कोई स्थान नहीं है, क्योंकि हमारी सामाजिक परिस्थिति ऐसी बन चुकी है कि खामोश रहने वाले या भयभीत रहने वाले लोगों के साथ और अधिक अन्याय होता है। डरने के कारण उनका सही हक भी मार लिया जाता है। हमारा किसान साल भर मेहनत करता है, लेकिन कुछ लोग उनका अधिकार मार लेते हैं और किसान खामोशी के साथ यह अन्याय सहन करता है। गरीब मजदूर पूरा दिन मेहनत करता है, लेकिन कुछ नहीं बोल पाने के कारण लोग उसके अधिकारों का हनन करते हैं और उसे उचित मेहनताना नहीं मिल पाता है। इसलिए यह समाज ऐसे लोगों के लिए नहीं है जो खामोशी से सारे जातियों को बर्दाश्त करते हैं। लोग ईमानदारी के साथ अपना कार्य संपन्न करने के बावजूद भी अपने अधिकारों से वंचित रह जाते हैं, सिर्फ दब्बू और ऋण रहित होने के कारण। अतः इस समाज में डरपोक लोगों के लिए कोई स्थान नहीं है। तो यहाँ पे हमने क्या देखा, लोग ईमानदारी के साथ अपना कार्य संपन्न करने के बावजूद भी अपने अधिकारों से वंचित रह जाते हैं, सिर्फ और सिर्फ दब्बू और रीढ़ रहित होने के कारण। पाठ के आंगन में ये क्या है, तो हम देखते हैं। सूचना के अनुसार कृतियाँ पूर्ण कीजिए। तो जूलिया के मन में, मन के भाव दर्शाने वाले स्वर, तो ये मैंने आपको बताया था। तो देखते हैं यहाँ पे जूलिया के मन के भाव दर्शाने वाले स्वर कैसे हैं, दबे स्वर थे और विनीत स्वर थे, है ना, पढ़ा हुआ है हमने। ना ख वाला क्वेश्चन देखते हैं। ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए जिनके उत्तर निम्नलिखित शब्द हों। वान्या, तो कोल्या के बीमार होने पर जूलिया ने किसे पढ़ाया था? तो इसका उत्तर होगा क्या, वान्या। लेकिन ऐसे ही आपको लिखना है, यहाँ पे क्या बोला गया है, यही आपका उत्तर ही है। ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए। ये वान्या और रूबल दिया गया ना, तो उस पर आपको प्रश्न बनाना है। जैसे कोल्या के बीमार होने पर जूलिया ने किसे पढ़ाया था, और दूसरा दिया है रूबल, रूस की मुद्रा को क्या कहते हैं, तो हम बता देते हैं आंसर रूबल। तो आपको प्रश्न तैयार करना है, तो मैंने यही आंसर है आपका, ठीक है।
अब ऐसा मत करना कि इसके आगे लिख देना रूस की मुद्रा को क्या कहते हैं, आगे लिख दिया रूबल, यहाँ पे लिख दिया वान्या, ऐसा नहीं, यही आपका उत्तर ही है, ठीक है। आगे देखते हैं, पाठ में प्रयुक्त अंकों का उपयोग करके मुहावरे मुहावरे लिखिए। तो पाठ में प्रयुक्त अंकों का, तो हमने देखा था बहुत सारे अंक आए हैं आपका इस लेसन में, जैसे कि दो, एक, उन्नीस, चार, जो उसने पैसे काटे थे, जो उसने जोड़े थे। तो दो, इसका मतलब नौ दो ग्यारह होना हुआ एक मुहावरा, एक एक और एक ग्यारह होना, उन्नीस उन्नीस बीस का फ़र्क होना, चार चार चांद लगाना, पाँच, पाँचों उंगलियां घी में होना, ठीक है। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं इसमें, ठीक है। कई बार अज्ञान के कारण गरीबों को ठगा जाता है, यह देखकर मेरे मन में विचार आए। क्या विचार आता है? कई बार जीवन में ऐसी घटनाएं देखने को मिलती हैं जिसका प्रभाव बड़े लंबे समय तक रहता है। मैं एक बार एक दवा खाने में बैठा था, आपको एक कहानी बनानी है, आप भी अपनी तरफ से ट्राई कीजिए कि कोई और क्वेश्चन, कोई और स्टोरी बनाने की आप कोशिश करिए, मतलब कि यहाँ पे आप बताइए कि आपके मन में क्या आता है। एक बार मैं एक दवा खाने में बैठा था, मेरे अगल बगल कई मरीज बैठे थे। उनमें से एक मरीज़ था जो लगातार खांस रहा था। उसकी स्थिति देखकर ही मालूम हो रहा था कि वह एक बहुत ही गरीब इंसान है। काफ़ी देर बाद उसका नंबर आया और मेरा नंबर ठीक उसके बाद था, इसलिए मैं भी उसके साथ डॉक्टर के चेम्बर के अंदर गया। डॉक्टर ने परीक्षण करने के बाद उसको बहुत सारे टेस्ट लिख दिए और कहा, पहले टेस्ट करा कर ले आओ, फिर दवाई दूंगा। अज्ञानता के कारण वह डॉक्टर से यह भी नहीं पूछ पाया कि यह टेस्ट उसे क्यों दिए गए हैं। वह गरीब बेचारा चुपचाप अपना सिर झुकाए कमरे से बाहर निकल गया। जो टेस्ट उस डॉक्टर ने दिए थे वो काफ़ी महंगे थे और एक गरीब व्यक्ति के लिए वो सारे टेस्ट एक साथ करवाना मुश्किल का काम था। उस समय मेरे मन में यह विचार आया कि मैं बड़ा होकर मैं भी डॉक्टर बनूंगा और गरीबों को निःशुल्क, गरीबों की, यहाँ पे की आएगा, गरीबों की निःशुल्क सेवा करूंगा। गांव के लोग सीधे साधे होते हैं और ज़्यादा पढ़े लिखे भी नहीं होते हैं, इसी कारण फ़ायदा उठाकर लोग मन चाहे ढंग से उन्हें ठगते हैं, उनका फ़ायदा उठाते हैं। विशेषकर डॉक्टर, जिन्हें भगवान के बाद सबसे ज़्यादा सम्मान की नज़रों से देखा जाता है। कुछ लोग इस पवित्र पेशे को बदनाम कर रहे हैं। मैं आगे चलकर एक डॉक्टर के रूप में सिर्फ और सिर्फ मरीजों की सेवा करूंगा, यही मेरी इच्छा है। ठीक है, तो आगे देखते हैं विराम चिन्ह। ये देखिए जो भाषा बिंदु का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो विराम चिन्ह इसके पहले आपने पढ़ा होगा सेवेंथ एट्थ स्टैंडर्ड में। देखो यहाँ पे चिन्ह ये है और यहाँ पे आपको वाक्य में चिन्ह लगाना है और ये चिन्ह का नाम क्या है वो यहाँ पे करना है। तो अब ध्यान से देखिए क्वेश्चन और इसका आंसर यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ। ये क्या है? योजक चिन्ह है। स्त्री शिक्षा, तो स्त्री शिक्षा के बीच में अगर आप देखो तो वहाँ पे कोई भी चिन्ह नहीं दिया गया है, नहीं दिया गया है ना, तो यहाँ पे हमें लगाना है। ठीक है, अब आप आंसर ध्यान से देखो।
योजक चिन्ह पहला है और स्त्री और शिक्षा के बीच में ये चिन्ह आएगा। और दूसरा देखो ये क्या है, लाघव चिन्ह है। तो लाघव चिन्ह हम कब देते हैं? जब इस तरीके से कोई शॉर्ट फॉर्म में लिखना होता है हमें। तो जैसे यहाँ पे देखिए क्री पी दे, तो यहाँ पे हमने इस तरीके से लाघव चिन्ह लगा दिया और उस समय पता चल जाता है कि किस तरीके से मतलब इसका ये हाफ पार्ट ही है, मतलब ये शॉर्ट फॉर्म है, फुल फॉर्म इसका कुछ और है। नेक्स्ट है निर्देशक चिन्ह। ये देखिए इसका नाम क्या है, निर्देशक चिन्ह। जैसे देखो मोहन बोला, तो उसके बाद जो इन्वर्टेड कॉमा वाला, मतलब कि जो उद्धरण चिन्ह से स्टार्ट होता है उसके पहले जो हम चिन्ह लगाते हैं उसको बोलते हैं निर्देशक चिन्ह। ये क्या है, ये बड़ा कोष्ठक चिन्ह है, ठीक है। ये वाला देखो ये बड़ा कोष्ठक चिन्ह है। तो यहाँ पे देखो तुलसीदास का जन्म संवत, तो हम जब इस तरीके से कुछ हम स्पेशली बताते हैं तो उसे कोष्ठक में बंद करते हैं, उसको बोलते हैं। ये उद्धरण चिन्ह है। भरत भैया ऐसा ना कहो, तो मतलब कि ये क्या है यहाँ पे जब हम कोई कही हुई बात को वैसे का वैसे लिखते हैं, जैसा बोला जाता है वैसे ही का वैसे ही लिखते हैं, तो हम यहाँ पे ये लगाते हैं। जैसे कि ये देखो मोहन बोला, क्या बोला मोहन ने, तुमने जो कहा ठीक कहा, आपने डायरेक्ट इनडायरेक्ट पढ़ा होगा उसमें, ठीक है, तो आपको पता होगा इन्वर्टेड कॉमास में किस तरीके से यूज़ होता है वो, तो वही है। ये देखिए अल्प विराम चिन्ह, ये तो आपको पता ही होगा, कॉमा, अरे क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ, तो यहाँ पे आया, यहाँ पे हमने उसको लगाया, ठीक है। ये देखो यहाँ पे देखो विस्मय सूचक चिन्ह, ठीक है, तो इसको विस्मयादिबोधक चिन्ह भी बोलते हैं, विस्मय सूचक भी बोलते हैं। तो जी धन्यवाद, ये आपको पता ही है कि कहाँ कहाँ पे लगाया जाता है ये, ठीक है। ये देखिए ये क्या है, अर्ध विराम चिन्ह है। इसके अलावा यहाँ पे हमने लगाया वो चिन्ह, तुमने तीन छुट्टियाँ और ली हैं, ठीक है ना, और ये छोटा कोष्टक है। जूलिया, और यहाँ पे जो वो एक्टिविटी करती है उसको हमने छोटे से कोष्टक में रखा। जूलिया, ये आपने बार बार देखा होगा इसका यूज़ हुआ है, और इसका भी मतलब आपने देखा कि इस लेसन में हमने बहुत सारे चिन्ह देखे हैं, ठीक है, मतलब अलग अलग चिन्ह सारे इसमें जितने आप देख रहे हो सब चिन्हों का यूज़ हुआ है, ओके। ये तो पूर्ण विराम आपको पता ही है, ये तो सिंपल है। चलिए अब हम देखते हैं कारण लिखिए, क्या कारण है वो। गृहस्वामी द्वारा खुद ही जूलिया को पैसे देना, क्या कारण था? क्योंकि जूलिया अपने आप गृहस्वामी से पैसे नहीं मांगती। गृहस्वामी की पत्नी द्वारा जूलिया को तीन दिन की छुट्टी देना, क्योंकि तीन दिन से जूलिया के दांतों में दर्द हो रहा था। समझ कर लिखिए, इतवार को जूलिया ने यह काम किया था, क्या किया था? सिर्फ कोल्या को घुमाने ले गई थी। चार दिन यह बीमार रहा, कौन? कोल्या, ठीक है, चार दिन बीमार यह बीमार रहा कोल्या। कोल्या। सत्य या असत्य पहचान कर लिखिए। गृहस्वामी कोल्या के स्कूल का हिसाब करना चाहता था, तो आपको लिखना है असत्य। गृहस्वामी के अनुसार जूलिया की तनख्वाह तीस रूबल वार्षिक तय हुई थी, असत्य। गृहस्वामी ने जूलिया का हिसाब डायरी में नोट कर रखा था, सत्य।
यहाँ पे क्या आएगा आंसर? तो यहाँ पे हमें पता है कि वो गृह स्वामी के अनुसार जूलिया की तनख्वाह तीस रूबल वार्षिक तय हुई थी। तो क्या ये तो गलत था ना, महीने का था ना, एक महीने का तीस था ना। गृह स्वामी ने जूलिया का हिसाब डायरी में नोट कर रखा था। हाँ सही बात हमने देखा था, बार बार वो डायरी पलट रहा था, डायरी के पन्ने। जूलिया से पहले की गवर्नेस को गृहस्वामी तीस रूबल महीना ही देता था, तो ये उसने ऐसा बोला था, ठीक है, तो इसके लिए क्या है, सत्य है। समझ कर लिखिए। जूलिया इसके बावजूद भी गृहस्वामी को धन्यवाद देती है, जबकि गृहस्वामी ने उसे ठगा, धोखा दिया और उसके पैसे हड़प लिए, फिर भी वो यहाँ पे उसको धन्यवाद देती है। गृहस्वामी को यह बात जरा जानकर जरा भी आश्चर्य नहीं होता कि जूलिया ने जहाँ जहाँ काम किया उन लोगों ने उसे एक पैसा तक नहीं दिया। देखो ये आपको कैसे आता है क्वेश्चन, ये आपको पैराग्राफ दिया जाता है, ठीक है, आपके बुक का ही पैराग्राफ दिया जाता है और उसी में से आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वही सारे क्वेश्चन यहाँ पे मैंने लिए हैं, ठीक है। जो आपके ये सारे क्वेश्चन जो आपके वर्कबुक में डाइजेस्ट में है वो सारे क्वेश्चन भी मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। सही विधान चुनकर पूर्ण वाक्य फिर से लिखिए। मेरे ख्याल से तुम्हें क्या बोला था, जो गृहस्वामी था इसमें से कौन सा था, तो पैसों की ज़रूरत होगी, ठीक है, वो आंसर मैंने नीचे लिखा हुआ है। तुम्हें हमारे यहाँ काम करते हुए तीन महीने हुए हैं, दो वर्ष हुए हैं, दो महीने हुए हैं, तो दो महीने हुए हैं। वचन परिवर्तन कीजिए। छुट्टी, दांत, तो यहाँ पे देखिए छुट्टी का छुट्टियाँ, दांत का दांत ही होता है। समानार्थी शब्द स्वर, तो इसका क्या होता है, आवाज़। समानार्थी शब्द तनख्वाह का वेतन, महीना का माह, छुट्टी, अवकाश। विरुद्धार्थी शब्द परिच्छेद से ढूंढकर लिखिए। परिच्छेद से ढूंढकर लिखिए तो ये आपको कैसे आता है, ये भी आपको दिया जाता है, आपको परिच्छेद दिया जाता है और उसमें से ही आपको ढूंढकर लिखना होता है। तो नौकर का मालिक, गैर ज़रूरत, ज़रूरत, बाद में, पहले, सही का गलत। मजदूरों के साथ होता अन्याय, इस पर अपने विचार लिखिए। तो छोटा ही है तो हम पढ़ लेते हैं इसको। मजदूर हमारे समाज का वह तबका है जिस पर समस्त आर्थिक उन्नति टिकी होती है। हमें पता है वही हमारे बिल्डिंग बनाते हैं, वही स्कूल बनाते हैं, हॉस्पिटल बनाते हैं, सारे काम उन पे ही टिका होता है और बहुत सारे काम करते हैं, आपने देखा भी होगा, आपको पता भी होगा। वह मानवीय श्रम, अच्छा यहाँ पे क्या लिखा है, आर्थिक उन्नति। हमारी आर्थिक उन्नति, पैसे कैसे आते हैं, जब बिल्डिंग बनेगा, स्कूल बनेगा, हॉस्पिटल बनेगा तभी तो आएगा ना। तो आर्थिक मतलब पैसा, उन्नति टिकी होती है। वह मानवीय श्रम का सबसे आदर्श उदाहरण है, किंतु उसकी स्थिति दयनीय होती है। आपको पता होगा मजदूर बड़े से बड़े बिल्डिंग, बड़े से बड़े टावर सब बनाते हैं, बड़े से बड़े हॉस्पिटल, स्कूल बनाते हैं, लेकिन उनके ही बच्चे उस स्कूल में नहीं जा पाते, उनके ही बच्चे उस हॉस्पिटल में नहीं जा पाते और वो ही उस बिल्डिंग में नहीं रह पाते जो वो बनाते हैं, ठीक है।
उन्हें हर दिन काम नहीं मिल पाता है, उनसे श्रम अधिक लिया जाता है, जबकि पारिश्रमिक कम दिया जाता है। अतः मजदूरों के कल्याण की दिशा में सरकार को कठोर कदम उठाने चाहिए। मजदूर के श्रम का सम्मान करना चाहिए तथा उनकी जीवन दशा में सुधार की प्रक्रिया तेज की जानी चाहिए। परिच्छेद पढ़कर सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए। तो परिच्छेद ये आपको दिया जाएगा और मैंने यहाँ पे आंसर दे दिया है, तो आप देख लीजिए। क्या कीमती था ये तो आपको वैसे भी समझ में आ जाएगा, अगर आपको दिया जाएगा तो आप वैसे भी समझ जाओगे। उत्तर लिखिए, यह बहुत कीमती थी, क्या? प्याली, ठीक है, जो टूट गया था उससे। इनके भाग्य में हमेशा नुकसान बदा है, किसके? गृहस्वामी के। उपयुक्त गद्यांश में दो ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए जिनके उत्तर निम्नलिखित शब्द हों। तो देखो टहनी, तो गद्यांश आपको दिया जाएगा, बुक का आपका थोड़ा सा पार्ट दिया जाएगा जहाँ से ये स्टार्ट होता है, ये आप पढ़ोगे तो खुद ही समझ में आएगा। तो टहनी, तो आपको प्रश्न तैयार करना है उससे, ठीक है, क्वेश्चन जैसे इसके पहले हमने देखा, जिसकी खरोंच लगने से बच्चे की जैकेट फट गई थी, तो टहनी के खरोंच से ही ना। डायरी, गृहस्वामी हर एक चीज़ किसमें नोट करता है, तो ये आपका आंसर है। सत्य असत्य पहचान कर लिखिए। गृहस्वामी के भाग्य में हमेशा फ़ायदा उठाना बदा है, असत्य। उसने क्या बोला था? नुकसान। गृहस्वामी प्याली का दो रूबल ही काटेगा, सत्य, उसने बोला था। जूलिया अपने काम में ढील देगी तो उनके पैसे नहीं कटेंगे, ये तो असत्य है क्योंकि उसने बोला था कटेंगे। द, दस जनवरी को गृहस्वामी ने जूलिया को दस रूबल दिए थे, सत्य, उसने ऐसा बोला था। सही विधान चुन विधान चुन कर पूर्ण वाक्य फिर से लिखिए। इतनी बड़ी बात तुम्हारी मालकिन ने मुझे बताई तक नहीं, यही बोला था ना, तो ये इसमें कौन सा सही है? ये वाला। चौदह में से तीन और घटा तो बचते हैं, ये तो आपको पता ही है, मैथ्स आपका अच्छा ही है। चलिए, तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन आंसर कंप्लीट होता है। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए, ठीक है।